नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing में आपका स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद। सो गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे IDBI BANK के बारे में, क्या आपको इस शेयर पे निवेश करना चाहिए नहीं, और इस शेयर में आपको आने वाले टाइम में क्या टारगेट देखने को मिल सकते हैं, कहाँ इस शेयर का सपोर्ट बन रहा है और कहाँ पे रेजिस्टेंस, सारा हम आपके लिए क्लियर कर देंगे। तो गाइस, वीडियो एंड तक जरूर देखेगा। सो गाइस, पहले जो है कंपनी के फंडामेंटल के बारे में बात करें तो कंपनी के फंडामेंटल जो है काफ़ी स्ट्रॉन्ग है गाइस। कंपनी का स्टॉक ना ही ज़्यादा ओवरबॉट जोन में और ना ही एएसएम के किसी रेड फ्लैग लिस्ट में गाइस। कंपनी की जो annual growth rate, profit generation, revenue growth rate, cash flow statement, income flow statement जो है सारी सारी पॉजिटिव में गाइस। और कंपनी की जो डेप्ट टू इक्विटी, आरओई और अर्निंग पर शेयर है वो भी काफ़ी अच्छे है गाइस। सो गाइज, आप देख सकते हैं IDBI BANK में आपको बहुत अच्छी जो है एक रैली देखने को मिली पिछले कुछ टाइम में, और हमने आपको कहा था गाइज कि इसमें आपको पचास रुपये के जो लेवल्स है बड़े आराम से देखने को मिलेंगे और आपको जो है फिफ्टी रुपीज़ के टारगेट इसमें जो है अचीव होते हुए दिखेंगे। तो आप इसमें पोजीशंस बनाइए और गाइज वैसा ही हुआ है। ऊपर से गाइज इस शेयर में अभी जो एक हवा बनी हुई है मार्केट की, इसकी जो प्राइवेटाइजेशन की बनी हुई है, उससे इस शेयर में आने वाले टाइम में और जो है आपको रैली देखने को मिलेगी। तो मैं आपको यही राय दूंगा, अगर आप इस शेयर में पोजीशंस बनाने की सोच रहे हैं तो आप इस लेवल से भी इस शेयर में पोजीशंस बना सकते हैं। और ऊपर से जो क्वार्टरली रिजल्ट आया है गाइज इसका IDBI BANK का, वो काफ़ी अच्छा आया है गाइज, जिसकी वजह से इस शेयर में आने वाले टाइम में और जो है आपको रैली देखने को मिल सकती है और इस शेयर में आपको आने वाले टाइम में और जो है अच्छी खासी बाइंग देखने को मिल सकती है। तो गाइज कंपनी आपको अच्छी वैल्यूएशन मिल रही है, कंपनी की वैल्यूएशन काफ़ी अच्छी है गाइज, आपको कंपनी एक फेयर वैल्यूएशन पे मिल रही है। तो मैं आपको यही राय दूंगा, आप जो है इस शेयर में पोजीशंस बनाइए गाइज। 65 के जो है लेवल्स आपको आने वाले टाइम में इस शेयर में देखने को मिलेंगे। सो गाइज IDBI BANK आने वाले टाइम में आउट परफॉर्म कर सकता है। 65 से 70 के जो लेवल्स है आपको इस शेयर में देखने को मिल सकते हैं। तो मेरे आपको यही राय रहेगी, आप जो है इस शेयर पे ज़रूर पोजीशंस बनाइए। इस शेयर में आपको अच्छे खासे रिटर्न मिलने की आने वाले टाइम में बहुत ज़्यादा संभावना है। और गाइज कंपनी का एबिटा भी काफ़ी अच्छा है गाइज, और कंपनी के आरएसआई इंडिकेटर भी इसमें एक बुलिश ट्रेंड शो करे। और गाइज जिस तरह से कंपनी का कैंडल स्टिक पैटर्न बना हुआ है गाइज, इसमें हमें दिख रहा है कि नीचे से इसने एक शार्प जो है रिकवरी दिखाई है गाइज। और ऊपर से आपको पता है निफ्टी बैंक जो है स्वीट स्पॉट में है, तो IDBI BANK एक अच्छा स्टॉक है गाइज, जिस स्टॉक पे आप निवेश कर सकते हैं। 46 का आपने इसमें स्टॉप लॉस लेके चलना है और 65 से लेके 70 के टारगेट आपको आने वाले टाइम में शेयर में देखने को मिलेंगे। और जो इसमें क्वार्टरली रिजल्ट इतना बढ़िया है, एक ये सोने पे सुहागा गाइज, तो सारी जो न्यूज़ हैं इसमें पॉजिटिव है गाइज इस टाइम, तो बिल्कुल सही टाइम है गाइज इस शेयर में पोजीशंस बनाने के लिए। आज इसमें थोड़े हमें एक कंसोलिडेशन फेज देखने को मिल रहा है गाइस, क्योंकि आपको पता है मार्केट की आज कंडीशन थोड़ी वीक है, लेकिन जब मार्केट में हमें एक अच्छी रैली देखने को मिलेगी तो IDBI BANK उस टाइम आउट परफॉर्म करेगा। तो ज़रूर इस शेयर को अपने रेडार पर रखिए और हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद गाइस।